नमस्कार फ्रेंड, मैं आज आपके लिए न्यू रेसिपी लाई हूँ, मूंग दाल की barfi. barfi बनाने के लिए मैंने एक कप मूंग दाल ली है, अच्छे से वॉश करके तीन घंटे के लिए भिगाया है। देखिए तीन घंटे हो चुके हैं, दाल भीग गई है। अभी इसका पानी निकाल के हमें इसका पेस्ट बनाना है और एकदम दरदरा नहीं पीसना है, बारीक पीसना है। देखिए इस तरह पेस्ट रेडी हो गया है। अभी मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है और उसमें डाली है एक कप चीनी, एक कप पानी, आधा चम्मच इलायची पाउडर, थोड़ा सा नमक और दो से तीन उबली आने देना है और तो हमारा शुगर सिरप रेडी हो जाएगा। ये देखिए शुगर सिरप रेडी हो गया है। अभी मैंने गैस पे पैन रखा है और उसमें डाला एक चम्मच घी और जो पेस्ट बनाया था मूंग दाल का वो इसको रोस्ट करना है बीस से पच्चीस मिनट लो फ्लेम पे, जब तक हल्का ब्राउन ना आए। देखिए हल्का ब्राउन आ चुका है और रेडी हो गया। ठंडा करके हमें पीसना है। अगर आपको पीसना नहीं है तो और रोस्ट कीजिए दस मिनट, तो ऐसे बन जाएगा। अभी गैस पे मैंने शुगर सिरप रखा है लो फ्लेम पे, उसमें डाला है barfi का मिश्रण, अच्छे से मिला के इसमें डालना है मिल्क मेड। आपको अगर मिल्क मेड नहीं डालना है तो मिल्क पाउडर या दूध की मलाई डाल सकते हो। इसको अच्छे से चार से पाँच मिनट मिक्स करके ये रेडी हो गया है। मैंने प्लेट में अच्छे से घी ग्रीस किया है और उसमें डाला है barfi का मिश्रण। इसको अच्छे से फैलाना है और सेट करने के लिए आधे घंटे के लिए रखना है। चाहे तो आप रूम टेम्परेचर पे रखो, चाहे तो फ्रिज में रखो। इसके पीस बना के एकदम ये barfi रेडी हो गई है। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। साथ साथ में कमेंट में बताइए मेरा वीडियो आपको कैसे लगा। देखिए एकदम लग रही है ना बाज़ार जैसी मिठाई।